हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में शादी पार्टियों के लिए chana masala kaise बनाया जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो चने लिए हैं। white चने का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। चनों को आपने अच्छी तरह से धो लेना है, कम से कम दो से तीन पानी से धो लीजिए ताकि चनों के बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो वो पूरी तरह से निकल जाए। तो कम से कम दो से तीन पानी से आपने इनको जरूर धोना है। धोने के बाद चनों को आपने भिगो के रखना होता है ताकि चने अच्छी तरह से फूल जाए। अच्छे से चने फूल जाते हैं तो इनको पकने में टाइम कम लगता है। तो ओके, देखिए यहाँ पे मैंने चनों को भिगो दिया है। भिगोने के लिए पानी आपने डबल डालना है इसमें, तभी चने अच्छे से सोख हो पाएंगे। कम से कम छः से आठ घंटे तक इनको छोड़ दीजिए। कि देखिए छः घंटे तक मैंने चनों को भिगो के रखा था, चने अच्छी तरह से फूल चुके हैं। अब इसके बाद आपने इनको बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है पाँच लीटर का। एक किलो चने पाँच लीटर के प्रेशर कुकर में अच्छी तरह से बॉईल हो जाते हैं। अगर इससे ज़्यादा चनों की क्वांटिटी हो तो आप इससे बड़ा प्रेशर कुकर यूज़ करें। ये नॉलेज होना भी ज़रूरी है कि कितनी दाल कितने लीटर के कुकर में बॉयल होती है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी आपने लेवल में ही डालना है, ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। थोड़े से खड़े मसाले डालिए, तीन बड़ी इलायची, तीन से चार आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं, दो से तीन आप इसमें तेज पत्ता ऐड कर दीजिए और इसके साथ में दो से तीन आपने छोटी इलायची ऐड करनी है और एक छोटा चम्मच आपने इसमें घी ऐड करना है। घी डालने से क्या होता है, जब कुकर में बिसल आती है तो पानी बाहर नहीं आता है। इसके साथ में आप इसमें एक चम्मच भर के नमक का ऐड कर दीजिए और ऊपर से आपने कुकर को बंद कर देना है। इसके बाद आपने ना एक बिसल लगवानी है हाई फ्लेम में और 20 मिनट तक आप लो फ्लेम में पकने दीजिए। इतनी देर में चने अच्छी तरह से बॉयल हो जाएंगे, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तब तक चनों का मसाला बना लेते हैं। आधा किलो मैंने प्याज लिया है, 400 ग्राम टमाटर का यूज़ कर रहा हूँ। जो प्याज है इसको आपने रफली काट के ना ग्राइंड कर लेना है, पानी नहीं डालना है, ठीक है। बिना पानी से ही आपने प्याज को पीसना है। पानी डाल के प्याज को पीसते हैं, हल्का सा कड़वा टेस्ट आ जाता है उसमें। तो इस तरह से देखिए आप प्याज को पीस लीजिए। इसके बाद प्याज को एक बाउल में निकाल लेते हैं। थोड़ा सा प्याज चिपका रह जाएगा ग्राइंडर जार से, हल्का सा पानी डालिए, फिर मिक्स करके डाल दीजिए। जो टमाटर हैं उनको भी आपने इसी तरह से रफली काट के पीस लेना है और टमाटरों को भी आपने बिना पानी डाले पीसना है, नहीं तो पकाने में टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो देखिए टमाटरों को भी पीस लिया है। थोड़े से खड़े मसाले चाहिए होंगे, तेज़पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, इसके साथ में दो साबुत मिर्च लिए, थोड़ी सी काली मिर्च और एक जावित्री। तो इन खड़े मसालों का यूज़ करेंगे, अच्छा फ्लेवर आएगा ग्रेवी में। और यहाँ पे मैंने एक लगन ली है, डेढ़ सौ एम एल हम उसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। इसके बाद आपने इसमें खड़े मसाले ऐड करने हैं और खड़े मसाले जैसे गर्म होना शुरू हो जाएंगे, एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें साबुत जीरा ऐड कर दीजिए। एक छोटा चम्मच आपने इसमें कूटा हुआ साबुत धनिया ऐड करना है और इसके बाद में थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे, डाइजेशन के लिए भी बड़ी होती है और फ्लेवर भी बहुत ही बेहतरीन आता है इसका। और एक छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है। जो white चने होते हैं ना, काफ़ी हैवी होते हैं खाने में, अजवाइन और हींग डाल के बनाएंगे, आपको ये गैस्ट्रिक भी नहीं करेंगे और जल्दी डाइजेस्ट भी हो जाएंगे। इसके बाद आपने इसमें दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से पका लीजिए। जब भी आप पीस के प्याज डालते हैं ना ग्रेवी बनाने के लिए, पहले अदरक लहसुन के पेस्ट को ही आपने पकाना होता है।
फिर आपने इसमें पिसा हुआ प्याज डालना है। ये देखिए प्याज भी डाल दिया है। अब गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। प्याज को आपने तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। देखिए प्याज अच्छी तरह से यहाँ पे मैंने पका लिया है। फिर आपने इसमें पिसे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना है प्याज का, नहीं तो कड़वा टेस्ट आ जाता है उससे। और गैस की फ्लेम आपने हाई ही रखनी है और टमाटरों को भी आपने अच्छी तरह से पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद ऑयल छोड़ना शुरू ना कर दें, तभी टमाटरों का कच्चा और खट्टा टेस्ट खत्म हो पाता है। तो आगे देखिए टमाटरों को भी मैंने लगभग तीन से चार मिनट तक पका लिया है। इसके बाद आपने इसमें नमक ऐड करना है। तो दो छोटे चम्मच भर के आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। तो टोटल तीन चम्मच नमक डाल दिए मैंने इसमें। आधा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। दो चम्मच आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर या degi mirch powder ऐड कर दीजिए। तीखे वाली लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला मैंने। दो चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है। एक चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कीजिए, कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया है। थोड़ी सी मैंने इसमें कसूरी मेथी भी ऐड की है। मसालों को भी अच्छी तरह से प्याज और टमाटर के साथ मिक्स कर लीजिए और मसालों को भी प्याज टमाटर के साथ अच्छे से भून भी लीजिए। तो ओके देखिए हमारा जो मसाला है अच्छे से ड्राई हो चुका है, अच्छी तरह से मसालों को मैंने भून लिया है। इसके बाद आधा चम्मच आपने इसमें ना आमचूर पाउडर ऐड करना है। आमचूर पाउडर ना हो आप इसकी जगह ना अनारदाना पाउडर डाल सकते हैं। आधा चम्मच आपने इसमें garam masala powder ऐड करना है और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए, थोड़ा सा पका लीजिए। तो इस तरह से आपने chana masala का जो मसाला है पहले बना के तैयार करना है। फिर आपने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है क्योंकि टमाटर प्याज अच्छी तरह से भून चुका है, मसाले पक चुके हैं। थोड़ा सा पानी डाल के पकाएंगे तो मसाले अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो जाएंगे। तो देखिए इतने से प्याज टमाटर से कितनी सारी हमारी जो ग्रेवी है बन के तैयार हो चुकी है। अब इसके बाद हम चने चेक कर लेते हैं, चने पके हैं नहीं पके हैं। तो यहाँ पे टोटल मैंने 25 मिनट तक चनों को पकाया है, 20 मिनट तक लो फ्लेम में, 5 मिनट तक मैंने हाई फ्लेम में पकाया था। और जब अपने आप स्टीम निकल जाएगी उसके बाद आपने ढक्कन खोलना है और के देखिए अच्छी तरह से चने जो है सॉफ्ट हो चुके हैं, बीच से फट भी चुके हैं। अब इसके बाद आपने ना इसमें से थोड़े से चने तो डाल देने ग्रेवी में, पूरे नहीं डालने, पहले थोड़े से चने डालिए। इससे क्या होगा, जब हम इन चनों को ना ग्रेवी के साथ भूनेंगे ग्रेवी में और अच्छी पकड़ आएगी और क्वांटिटी बढ़ जाएगी। और के देखिए अब आपने ना गैस की फ्लेम हाई करनी है, थोड़ी देर इन चनों को भून लीजिए। अगर आप ज़्यादा ही क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं इनको ना मैश भी कर सकते हैं, बट पीस के नहीं डालना है, पीस के डालते हैं ग्रेवी का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। थोड़ी देर पकाने के बाद आप इसमें सारे के सारे चने डाल दीजिए। इसके बाद आपने दो से तीन मिनट तक गैस की फ्लेम तो हाई रखनी है और उसके बाद आपने ना आठ से दस मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम इनको पकने देना है। इससे क्या होगा, चने और ग्रेवी आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। और जैसे कई बार लगता है ना कि चने अलग हो रहे हैं ग्रेवी अलग हो रही है, वैसे नहीं होगा। और इसके जो खड़े मसाले हमने इसमें यूज़ किए थे बीच में आपको दिखते हैं, उनको निकालते चाहिए क्योंकि खड़े मसालों का जो फ्लेवर है वो तो ग्रेवी में आ चुका है। अब इसके बाद इनको निकाल दीजिए और के देखिए दस मिनट तक मैंने चनों को ग्रेवी के साथ पका लिया है, अच्छी तरह से ग्रेवी भी ठीक हो चुकी है और अच्छा ग्रेवी में यहाँ पे कलर भी आ चुका है। इसके बाद लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और एक तड़का लगाना है। इस तड़के से बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा चनों में।
एक स्टेनलेस स्टील का पैन लिया है, दो बड़े चम्मच उसमें घी ऐड करेंगे। घी को थोड़ा सा मेल्ट कर दीजिए। फिर आपने थोड़ा सा इसमें साबुत जीरा ऐड करना है, थोड़ी सी हींग डालनी है। लो फ्लेम में जीरे को थोड़ा सा चटकने दीजिए, जैसे जीरे का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसके बाद आपने इसमें थोड़ी सी ना छोंक के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। तो पैन को उठाइए, चनों के ऊपर लाइए, घी आपका गर्म रहेगा। इस तरह से आपने देखिए कश्मीरी मिर्च पाउडर मिक्स करना है घी के साथ और छोंक लगा दीजिए। जलनी चाहिए मिर्ची, नहीं तो इसका टेस्ट कड़वा हो जाता है। तो इस तरह से चने बना के देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.